गाल है Hello Everyone Welcome to my Channel और आज मैं आपके लिए लिकक्राएं हूं क्लास 10 के चेप्टर नमर 5 को ठीक है चेप्टर नमर 5 अर्था जन संघर्श और आंदूलन ठीक है जन संघर्श और आंदुलन फिक यह जो चेप्टने नमर 5 है यह लोकतांतरिक राजनिति का है ठीक है लोट्तांत्रिक राजनिति तो आज हम लोग अरफ संगर शुर्व आंदोलन का एक बहुत ही वी बिद्वियार कोशन करने वाले हैं तो चलिए अब हम लोग कोशन की और आगे बढ़ते हैं तो आज का हमारा जो सवाल है वो है दवाब समू और राजनितिक दल में क्या अंतर है दवाब समू और राजनितिक दल में क्या अंतर है तो चलिए इसके बारे में जानने की कोशिस करते है तो मैंने यहाँ पहले से टाइप करके रखा है दवाब समू और राजनितिक दल में अंतर क्या है दोनों में different क्या है ठीक है तो सबसे पहले आपको पता होगा दवाब समू क्या है राजनितिक दल क्या है इसके छोटे-छोटे वीडियो हम upload कर चुके हैं अगर आप नहीं दे दीजेगा तो उसका answer हो जाएगा तो हमें अंतर लिखना है तो कैसे लिखना आपको पता होगा दवाब समू पहले color तो चेंज कर लेते हैं उसके बाद हम बताते हैं हाँ हो गया है और भी दूसरा color ले सकते हैं को दीकर नी ग्रीन भी ठीकी दिखेगा हाँ चलो चलेगा कता है सबसे पहला जो point है दवाब समू में केवल एक निता नत्विट करता है कहने का मतलब यह है एगर हम बात करें एक हमने ले लिया रफपेज तो आप कोपी में ऐसे एक divider line दीजेगा जो दो बटवारा करेगा यह हो गया दवाब समू यह हो गया राजनितिक दल ठीक है एक हो गया दवाब समू और दूसरा हो गया राजनितिक दल अब यहाँ पर point मर one बनाईएगा कि जो दवाब समू होता है इसका जो नेत्रिट करता मतलब y इसका एक नेता होता है मतलब इसमें एक नेता एक ही होगा कोई ठीक है लेकिन इसमें अनेक होगा जैसे इसका संगटन हो चाहे वकिल संगटन हो चाहे कोई भी संगटन क्या है एक संगटन होता है जो अपने लच्छों को पाने के लिए क्या करता है सरकार के नितियों को क्या करता है प्रभाविट करता है यह राजनितिक अकर दल की बात करें तो सभी को पता है पार्टी के बारे में ब दवाब सम्हों का मान लेजिए एक मजदूर संग है मजदूर संग है तो आप यहां क्या देखेंगे मजदूर संग जो है या मजदूर संग बोली या वक्तिल संग लिए तो जो मजदूर संग है यह एक परकार का दवाब सम्हों है तो दवाब सम्हों होता क्या है दवाब सम एक संगठन होता है इस संगठन में क्या होता है इसका कोई गवाई एक नेता करता है तो इसलिए हम कर सकते हैं कि दवाब समू केवल एक नेता नेतिर्ट करता है केवल एक नेता नेतिर्ट करता है जबकि राजनीतिक दल में अनेक नेता नेतिर्ट करते हैं यह अनेक नेता होत अगर दूसरा 포인ٹ की बात करें तो दवाब समों के पास केवल जानता की सक्ति ठीक है लेकिन अगर हम बात करें इसके पास क्या जनता का सक्ति वुली कैसे यह सब क्या करते हैं दवाब समूं माली यह संगठन बनाए तो सभी जनता इसके साथ हैं और आदो लंग कर रहे हैं कर रहे हैं लेकिन अगर हम राजनेतिक दल की बात करें तो इसके पास राजनेतिक सक्ति होता है अथा सत्ता होता है मतलब करते हैं सत्ता मतलब सक्ति इसके प पास जनता का सक्ति होता है जबकि राजनितिक दल के पास राजनितिक सक्ति होता है ठीक है अब इसके बाद देखा जाए तो दबाब समुष सत्ता में नहीं आना चाहता है मतलब इसको यह मतलब इसका मांग यह नहीं रहता है कि माले इसकी मांग है माले जी किसान आंदुरन क बढ़ाया थीक है और मजदूर संग का चल रहा है कि हमारी जो मजदूरी है यह दिन में 300 रुप्या किया जाएगी तो यह लोग छोड़ देंगे ठीक इसको के इसकी जो मांग है इसकी जो जरुरत है इसको पूरा की जायएगे करनें तो इसको सकति मिलना सब्सक्राइब नहीं अगर यह माना चाहता है यह दैसा और वनाना चाहते हैं ना लेकिन अगर हम लखी बात करें नंगी बहुत बड़ा पुर्य देश के लिवाल कि इसके बाद तक है कि सरकार की निति अगर कोई निति एसा है कि एकी समु के हित में है और दूसरा दूसरा जाती दूसरे धर्म को हो है ना परभाविट करते हैं दौब समों माले यह हम एक अजयाम पर ले लेते हैं कि कि किसान की बात करते हैं ठीक है अब किसान पर हुआ कुछ यूँ ही कहा गया कि अब जो किसान है ठीक है अब उसका चावल या खेती या कोई भी खेती करने में कि इतना उसका खर्चता पता नहीं लेकिन सरकार ने एक नियम बनाया कि उसकी खरदारी सरकार करेगी जितना पड़ेंगा हमाले यह रूल बना दिया तो यह तो घलत है ना ऐसा कुछ नहीं है अमाली सरकार किसान को लागत है माल लिए केजी पर 12 रुपिया और आप 10 रुप्य में खरें दिएगा तो यह निति किसान के लिए नहीं तो किसान जितने भी किसान हैं सब लोग एक हो जाएं कि दवाब समू क्या आता है सरकार की नितिक को प्राविट करता है एफेक्ट करता है लेकिन राजितिक दल राजितिक दल सरकार की नितिक को प्राविट नहीं करता है तो चलिए आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आखी जो दवाब समू है ठीक है यह राजितिक दल यह